पिछले दिनों उत्तर प्रदेश में एक ऑर्डिनेंस इश्यू किया गया। ऑर्डिनेंस था कि अगर किसी को जबरन या फ्रॉड से किसी का अगर धर्मांतरण किया जाता है, और खास करके उन मामलों में जहां पर Interfaith Marriage होती है, तो ऐसे मामलों में अगर वो कन्वर्जन फोर्सफुली है या एक तरह से फ्रॉड से किया गया है तो उसमें सजा का प्रावधान किया गया था। उस ऑर्डिनेंस को फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट, यानी कि उत्तर प्रदेश का जो हाई कोर्ट है, उसमें चैलेंज किया गया। वो केस वहां सुना जा रहा है। पिछली सुनवाई पर उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा था कि हम चाहते हैं कि इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफर किया जाए, तब तक के लिए इस मामले की सुनवाई रोकी जाए और हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में ये केस ट्रांसफर हो। आज इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने ट्रांसफर जो यूपी हाई कोर्ट के पास जो केस पेंडिंग है, जो Interfaith Marriage में फोर्स्ड कन्वर्सन या फ्रॉडुलेंट कन्वर्सन को रोकता है, को रोकने के लिए है, उसको सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफर करने के लिए मना कर दिया है। अभी इस ऑर्डिनेंस की वैलिडिटी चैलेंज होनी है। इलाहाबाद हाई कोर्ट को इस मामले को देखना है कि कहीं ये जो ऑर्डिनेंस उत्तर प्रदेश के द्वारा लाया गया है ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है या ये लोगों के फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करता है। आने वाले दिनों में अभी इसका फैसला इलाहाबाद हाई कोर्ट करेगा।